Welcome back to another video the automobile expert. Hyundai ने अपनी latest mid size crossover SUV Ioniq 5 से पर्दा उठाया है। इस इलेक्ट्रिक कार को साल के अंत तक कई चुनिंदा मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा। इसका डिजाइन काफ़ी मॉडर्न होगा और इसमें अच्छा खासा कैबिन स्पेस भी मिल सकता है। यह गाड़ी फास्ट चार्जिंग कैपेबिलिटी के साथ आएगी। ioniq 5 car को Hyundai के electric global modular platform E-GMP पर तैयार किया गया है। इस गाड़ी में दो बैटरी पैक मिलेंगे, साथ ही इसमें रियर व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन भी दिया गया है। यहाँ आप ioniq 5 car में दिए गए पावर ट्रेन के ऑप्शन और परफॉर्मेंस रेटिंग देख सकते हैं। Hyundai के इस इलेक्ट्रिक व्हीकल में 400 वोल्ट और 800 वोल्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल सकता है। 350 किलोवाट चार्जर के जरिए इसकी बैटरी को 18 मिनट में 10 से 80% तक चार्ज किया जा सकेगा। WLTP के अनुसार यह EV इसी चार्जर के जरिए 5 मिनट चार्ज होने पर 100 किलोमीटर तक की रेंज तय कर सकती है। इसमें व्हीकल टू लोड फंक्शन के जरिए ग्राहक कार की बैटरी का इस्तेमाल करके दूसरे इलेक्ट्रॉनिक आइटम को भी चार्ज कर सकते हैं। इस अपकमिंग कार के व्हीलबेस की लंबाई 3000 मिलीमीटर है, जो कि टोयोटा फॉर्च्यूनर और फोर्ड एंडेवर के व्हीलबेस से 100 मिलीमीटर ज़्यादा है। इस 5 सीटर कार में अच्छा खासा कैबिन स्पेस भी मिलेगा। इसमें फ्लैट फ्लोर पर मूवेबल सेंटर कंसोल दिया जाएगा, जो कि 140 मिलीमीटर तक स्लाइड बैक किया जा सकता है। कंपनी ने इसके कैबिन में टच पॉइंट्स के लिए कई सारे एनवायरनमेंट सेंसिटिव मटेरियल को चुना है। पर्सनलाइजेशन के तौर पर ioniq 5 car में 3 इंटीरियर शेड ऑप्शन मिलेंगे। इसमें glass roof, power adjustable front seat और स्लाइड एडजस्टेबल रियर सीट दी जाएगी, जो कि कैबिन के एक्सपीरियंस को काफ़ी बेहतर बनाएगी। इस गाड़ी में इंटीरियर में हुडलेस ड्राइव डिस्प्ले के लिए ड्यूअल स्क्रीन सेटअप, 12 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम के लिए टच स्क्रीन डिस्प्ले दिया जाएगा। इस क्रॉसओवर कार में शार्प कैरेक्टर लाइंस और स्पोर्टी विंड स्क्रीन रैक दी गई है। इसके अलावा ioniq 5 car में 20 इंच के बड़े व्हील्स भी फिट किए गए हैं। फीचर्स के तौर पर इस कार में हमें semi autonomous driving assist, remote parking assist, Bluelink connectivity car technology, surround view monitoring, forward collision avoidance assist और ऑगमेंटेड रियलिटी हेडलैम्प डिस्प्ले जैसे फीचर मिलेंगे। सेगमेंट में ioniq 5 का मुकाबला टेस्ला model Y से हो सकता है। इसका कंपैरिजन किया कि पहली EV से भी होगा, जिसे मार्च 2021 तक पेश किया जाएगा। फिलहाल यह तय नहीं है कि ioniq 5 Bharat में आएगी या नहीं। चर्चा है कि कंपनी ioniq series के कुछ इलेक्ट्रिक कारों को भारत में उतार सकती है। अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल the automobile expert को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर आपके कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। हम रोजाना आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। धन्यवाद।